हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sankalp CSE चैनल पर। और जैसा कि हम लोग csat 2023 का solution देख रहे हैं, सेट ए है और क्वेश्चन नंबर 58 है। और मैंने बाकी भी प्रीवियस क्वेश्चंस को सॉल्व किया है, आप उसको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। मेरे csat 2023 के नाम से प्लेलिस्ट है, ऊपर आई बटन पे भी आ रहा होगा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 58 है, इसमें पूछ रहा है in a party 75% took tea, ठीक है ना, 60% took coffee and 15% took both tea and coffee, है ना। ये मतलब एक तरह से उसका वेन डायग्राम का क्वेश्चन हो गया है ना, ओवरलैप कर रहे हैं, इससे करेंगे। अब पूछ रहा है no one taking milk take tea, exclusion है, जो भी कोई भी जो टी ले रहे हैं, जो भी टी ले रहे हैं वो मिल्क नहीं ले रहे हैं ना, दोनों को ओवरलैप नहीं करेंगे। Each person takes at least one drink, sorry. तो क्वेश्चन है how many persons attended the party, ठीक है। और इसमें स्टेटमेंट दे दिया है, स्टेटमेंट 1 15 persons took milk, statement 2 है number of person who attended the party is 5 times the number of person who took milk only, है ना। तो दो कंडीशन दे दिया, अब इस पर बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है नहीं है, है ना। तो जो है टी पीने वाले 75 है, याद रखिए, है ना। कॉफ़ी पीने वाले 60 हैं, और टी और कॉफ़ी जो होता है ना इंटरसेक्शन, टी और कॉफ़ी 15 है। और इसी हिसाब से बाकी दो स्टेटमेंट देख के सॉल्व करना है, तो वीडियो पॉज करके एक बार खुद से ट्राई कर लीजिए। चलिए solution देखते हैं, ठीक है। तो इसको वेन डायग्राम से बनाएंगे, है ना, आ, आ, बन जाएगा, और इसमें जगह नहीं है तो देखते हैं हम लोग अगले स्लाइड थोड़ा सा। तो यहाँ पे अब लेते हैं टी को 75 था जैसे कि, तो एक ऐसा डायग्राम बना लेंगे, है ना। इसमें टी है 75, ओके, और इसी में कॉफ़ी है कितना, कॉफ़ी है 60, तो और कॉफ़ी है, कॉफ़ी लिख देते हैं सी ओ एफ ई, है ना। और दोनों जो है टी और कॉफ़ी पीने वाले कितने हैं, 15 हैं, है ना, ये 15 हो गया, ठीक है। तो सिर्फ टी पीने वाले कितने हो जाएंगे, 75 में से 15 घटा देंगे तो ये 60 है, है ना। ये जो है एरिया, ये ऐसा एरिया, ठीक है। और जो सिर्फ कॉफ़ी पीने वाले कितने हो जाएंगे, तो 60 में से अ, नहीं नहीं सॉरी, ये अभी क्या है, एक और क्वेश्चन क्या कह रहा है, मिल्क भी पीते हैं, लेकिन क्या है कि जो मिल्क पी रहे हो वो टी नहीं पी रहे, मतलब कुछ लोग कॉफ़ी और मिल्क दोनों पी रहे होंगे, लेकिन जो मिल्क पी रहे होंगे वो टी नहीं पी रहे होंगे, है ना, ऐसा मिल्क है। तो मिल्क पीने वाले टोटल कितने हैं, 50 है, ठीक है, ऐसा है। और जो कॉफ़ी पी रहे होंगे, लेट से मान लेते हैं हम लोग यहाँ पे कि सिर्फ मिल्क पीने वाले एक्स होंगे, है ना। तो जो कॉफ़ी और मिल्क पीने वाले यहाँ पे कितना हो जाएंगे, 50 माइनस एक्स हो जाएंगे, ठीक है।
और टोटल कॉफ़ी पीने वाले सिक्सटी हैं। तो एक इक्वेशन इस तरह से बन जाएगा ना। देखिए यहाँ पे कॉफ़ी टोटल पीने वाले सिक्सटी हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, टी और कॉफ़ी पीने वाले पंद्रह हैं, ठीक है, और मिल्क और कॉफ़ी पीने वाले ये जो है, एक मिनट थोड़ा रंग बदल कर दिखा देता हूँ। हाँ, ये जो है मिल्क और कॉफ़ी पीने वाले ये हो गए फिफ्टी माइनस एक्स मान रहे हैं हम लोग, है ना। तो यहाँ पे हो जाएगा fifteen is equal to sixty is equal to पंद्रह जोड़ दिए प्लस फिफ्टी माइनस एक्स, है ना, और सिर्फ ये जो है ओनली कॉफ़ी पीने वाले बच जाएंगे, है ना, ओनली कॉफ़ी पीने वाले, तो यहाँ से निकल जाएगा, इधर लेके आ जाएंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाता है सिक्सटी इक्वल टू कितना है सिक्सटी फाइव माइनस एक्स और प्लस ओनली कॉफ़ी, है ना, यही है। तो ओनली कॉफ़ी वाले कितने हो जाएंगे, इधर जब लेके आएंगे तो ये प्लस एक्स में हो जाएगा और माइनस सिक्सटी फाइव तो प्लस सिक्सटी में जोड़ेंगे तो एक्स माइनस फाइव जो है ओनली कॉफ़ी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया एक्स माइनस फाइव, है ना। चलिए अब क्या है दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा था कि जो number of person who attended the party is five times the number of person who took milk only. तो मिल्क ओनली यहाँ पे एक्स हम लोग मान लिए, है ना, तो आसानी से हो जाएगा क्या कि टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितना है फाइव एक्स है, है ना। और अगर हम लोग इस वेन डायग्राम से देखते हैं तो इसमें ऐड अप करके चलेंगे, आसानी से हो जाएगा। कितना है, पहले टी से लेते हैं तो सिर्फ टी पीने वाले साठ हैं, टी और कॉफ़ी पीने वाले कितने हो गए हम लोग यहाँ पे देखे थे पंद्रह हैं, और यहाँ पे सिर्फ कॉफ़ी पीने वाले कितने हो गए एक्स माइनस फाइव हो गए, हाँ ठीक है, और एक मिनट, हाँ, और एक्स माइनस फाइव हो गए। और फिर यहाँ पे ये देख रहे हैं कि मिल्क और मिल्क और कॉफ़ी पीने वाले कितने हो गए फिफ्टी माइनस एक्स है, है ना, और सिर्फ मिल्क पीने वाले एक्स हो गए, है ना। तो इस हिसाब से एक्स और माइनस एक्स एक्स कट गया, ठीक है, और बाकी जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना आ रहा है five x is equal to sixty और फिफ्टीन में पाँच घटा देंगे दस, तो ये हो गया सत्तर और पचास एक सौ बीस, है ना, एक सौ बीस प्लस एक्स। सॉल्व कर लेंगे equation, four x is equal to one twenty हो रहा है, है ना। और, और चूंकि गौर करना होगा, है ना, ये एक लीनियर इक्वेशन हो गया, है ना, ये जो linear equation in one variable है, ओनली सिर्फ और सिर्फ जो सिर्फ मिल्क पीने वाले हैं उस पर डिपेंडेंट है। तो इसमें जो टोटल नंबर ऑफ मिल्क जो बता रहे हैं कि पचास है, वो भी कोई मायने नहीं रखेगा। मैं आपको ये और डिटेल में अच्छे से समझाता हूँ अभी। अभी पहले ये सॉल्यूशन देख लेते हैं कि four x is equal to one twenty, तो x is equal to thirty आ गया, यहाँ से सॉल्व हो जा रहा है ना इक्वेशन। तो क्या देख रहे हैं कि इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू से दोनों ले रहे हैं तभी सॉल्व हो रहा है, लेकिन ये ये मेन गौर करने का चीज़ है, ये linear equation in one variable हो रहा है, वही वेन डायग्राम किए और ये जो सॉल्व कर रहे तो सिर्फ एक्स पे आ जा रहा है ना, ऐसा तो कुछ नहीं हो रहा है कि दो वेरिएबल लग रहा था यहाँ पे, दो कंडीशन, तो इसीलिए मतलब ये सिर्फ और सिर्फ एक्स पे डिपेंडेंट हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर टू से भी सिर्फ सॉल्व हो जाएगा। मैं इसको अभी करके दिखाता हूँ, हाँ एक मिनट में समझा देता हूँ। सा ये सबको हटा दे रहा हूँ, ठीक है। अभी अब दूसरे तरीके से मैं बना कर दिखा रहा हूँ आप लोग को, ताकि ये जो बोल रहा हूँ कि linear equation in one variable जो आया था, तो मतलब कि सिर्फ ऑप्शन टू से भी हो जाएगा ये फिफ्टी रखने का मतलब टोटल जो मिल्क पीने वाले फिफ्टी जो दिखा रहे हैं उसका उतना कोई मायने नहीं रहता है, ठीक है ना। तो चलिए अब देखते हैं, एक मिनट, ये इक्वेशन लिख लेते हैं हम लोग, है ना, बगल में। ये इक्वेशन हम लोग क्या लाए थे ऊपर में, कहाँ गया एक ये कर्सर, इक्वेशन क्या लाए थे हम लोग यहाँ पे, five x is equal to one twenty plus x हो रहा था, ऐसा है ना। और ये कहाँ से आ रहा था हम लोग का, ये भी हम लोग देख लेंगे कि जैसे टोटल टी और कॉफ़ी पीने वाले कितने हो रहे थे, seventy five plus sixty minus fifteen कर देंगे ना, क्योंकि कॉमन था, तो यहाँ पे वन ट्वेंटी तो आ ही जा रहे थे। और इसी में अब सिर्फ जो ओनली मिल्क पीने वाले रहेंगे उसको हम लोग अगर एक्स भी मान लेंगे तो वहाँ से क्या हो जा रहा है कि टोटल कितना हो जा रहा है, वन ट्वेंटी प्लस एक्स, है ना, और एक है ना one twenty plus x is equal to five x हो जा रहा था, है ना, ये इक्वेशन। अब मैं इसको ही डायग्राम में करके आप लोग को दिखाता हूँ कि कैसे ये फिफ्टी से इंडिपेंडेंट हो जाएगा। चलिए तो अब देख रहे हैं यहाँ पे टी, सॉरी कलर चेंज कर लेता हूँ, ठीक है, और टी है यहाँ पे ले लिए, टी टोटल सेवेंटी फाइव है, याद रखिएगा। कॉफ़ी है यहाँ पे, कॉफ़ी जो है टोटल सिक्सटी है, और यहाँ पे ये मिल्क है, ठीक है, मिल्क में टोटल फिफ्टी है ना, जो मतलब कॉफ़ी भी पी रहे हो और आ, सिर्फ और सिर्फ मिल्क भी पी रहे हैं। तो सपोज़ मान के चलते हैं कि सिर्फ मिल्क पीने वाले एक्स हैं और, और जो मिल्क और कॉफ़ी पी रहे हैं वो वाई है टोटल, है ना, ठीक है, ऐसा मान लेंगे। और यहाँ पे है कि टी जो पी रहे हैं सेवेंटी फाइव, और ये तो हम लोग क्वेश्चन में दिया है कि, कि टी और कॉफ़ी पीने वाले पंद्रह हैं, तो यहाँ पे सिक्सटी है। तो अब हम लोग के पास क्या बचा, सिर्फ कॉफ़ी, टी और कॉफ़ी पीने वाले पंद्रह हैं और टोटल मिला के कॉफ़ी पीने वाले जो मिल्क भी है तो साठ है, तो मतलब कि पैंतालीस हो जाएंगे जो, अ, एक मिनट, है ना, ये एरिया टोटल फोर्टी फाइव हो जाएगा, है ना, ये वाई भी जोड़कर, है ना। तो सिर्फ और सिर्फ कॉफ़ी पीने वाले कितने हो जाएंगे, जो ये वाला एरिया आएगा, एक मिनट कलर चेंज करके समझा रहा हूँ, हाँ, सिर्फ और सिर्फ कॉफ़ी पीने वाले कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे फोर्टी फाइव माइनस वाई, ऐसा हो जाएगा ना, ठीक है। अब, अब क्या है कि आप जब भी, अब ये कंडीशन तो एक्स पहले से दिया हुआ है ना, सिर्फ दूसरा ऑप्शन लेके चल रहे हैं कि टोटल नंबर ऑफ जो प्रेजेंट हो रहे हैं, अ, चाय कॉफ़ी जो भी पीने वाले, ये फाइव टाइम्स है ओनली मिल्क के पीने वाले। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि total five times of x हो जाएगा, ओनली मिल्क हम लोग एक्स ले रहे थे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, हम लोग फिर से जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी प्लस फिफ्टीन जोड़ेंगे प्लस फोर्टी फाइव माइनस वाई और फिर प्लस वाई, है ना, और प्लस एक्स। तो यहाँ देखिए प्लस माइनस वाई कट जा रहा है, तो मतलब ये वाई से इंडिपेंडेंट हो जा रहा है इक्वेशन, सिर्फ एक वेरिएबल में आ जा रहा है, ठीक है ना। अब हम लोग, अ, यही चीज़ है, यहाँ पे वाई से जो इंडिपेंडेंट हो गया तो यहाँ पे five x plus one twenty हो रहा है प्लस एक्स हो जा रहा है। यही चीज़ मैं उस समय समझाना चाह रहा था। ये जो है यहाँ पे linear equation in one variable आ रहा है, तो टोटल नंबर ऑफ अमाउंट से ये डिपेंड नहीं कर रहा है। जैसे कि अब क्वेश्चन में सपोज ये फाइव टाइम्स पूछ रहा है ना, अगर आप कहता कि सिक्स टाइम्स हो रहा है ओनली मिल्क पीने वाले तो टोटल के, तो total one twenty is equal to one twenty plus x is equal to six time करने पे भी सिर्फ और सिर्फ मतलब, अ, एक्स पे डिपेंड कर रहा था ये, है ना क्वेश्चन। तो एक तरह से ऑप्शन टू पे ही डिपेंड कर रहा है, जो स्टेटमेंट नंबर टू था। स्टेटमेंट वन का यहाँ पे ज़्यादा कोई खास फ़र्क नहीं पड़ा, तो इसीलिए इसमें ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सिर्फ, है ना। This question can be answered using one of the statement alone, जो स्टेटमेंट टू से हो रहा है, but can not be answered using the other statement alone, है ना। सिर्फ एक स्टेटमेंट लेने से नहीं हो पा रहा था, स्टेटमेंट वन से नहीं हो सकता है और स्टेटमेंट टू से सिर्फ अकेले काफ़ी है ये, ठीक है। तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो गया, अगर नहीं समझ में आया तो वीडियो को कृपया दोबारा देखें, और वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।